एक बार एक अंधेरी और तूफानी रात में दोस्तों के एक समूह ने घने जंगल में एक परित्यक्त हवेली में एक डरावनी साहसिक यात्रा पर जाने का फैसला किया। हवेली की बुरी प्रतिष्ठा थी, अफवाह थी कि वहां अनगिनत बेचैन आत्माएं रहती थीं। जैसे ही उन्होंने भयानक हवेली में कदम रखा, दोस्तों को तापमान में गिरावट महसूस हुई और उनके पैरों के नीचे फर्श के चरमराने की आवाज सुनाई दी। माहौल दमघोंटू था और हवा में आसन विनाश की भावना मंडरा रही थी। कांपते दिलों के साथ वे हवेली में गहराई तक गए, केवल उनकी फ्लैशलाइट से टिमटिमाती रोशनी से निर्देशित हुए। गलियारा मुड़ता और मुड़ता उन्हें मकड़ी के जाले और धूल से ढके एक भव्य कमरे में ले जाता। कमरे के मध्य में एक चित्र खड़ा था जो टूटी हुई और पुरानी लकड़ी से बना हुआ था। जैसे ही वे चित्र के पास पहुंचे, उनकी रीढ़ में सिहरन दौड़ गई। पेंटिंग में जेट काले बाल, पीली त्वचा और भेदी लाल आंखों वाली एक महिला को दर्शाया गया है। ऐसा लग रहा था कि उसकी भयावह मुस्कान उनका पीछा कर रही थी, चाहे वे कमरे में कहीं भी खड़े हों। यह ऐसा था मानो पेंटिंग का अपना एक जीवन हो। परेशान होकर दोस्तों ने कमरे से बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन दरवाजा एक जोरदार धमाके के साथ बंद हो गया। जैसे ही उन्हें एहसास हुआ कि वे फंस गए हैं, माहौल में दहशत फैल गई और अंधेरे में फुसफुसाहट उनके चारों ओर गूंजने लगी। भागने के लिए बेताब उन्होंने बाहर निकलने का दूसरा रास्ता खोजा और एक छिपे हुए मार्ग पर ठोकर खाए। झिझकते हुए भी डर से प्रेरित होकर वे घुमावदार सुरंग का अनुसरण करते रहे, उम्मीद करते हुए कि यह उन्हें सुरक्षा की ओर ले जाएगी। अचानक वे एक मंद रोशनी वाले कक्ष में उभरे। उनका दिल डूब गया जब उन्हें एहसास हुआ कि वे हवेली में रहने वाली बेचैन आत्माओं के अभयारण्य में आ गए हैं। उनके सामने पीली आकृतियां तैर रही थीं, उनकी आंखें अलौकिक रोशनी से चमक रही थीं। गहरे आतंक ने उन्हें भस्म कर दिया और उनकी चीखें अंधेरे को चीर गईं। आत्माओं ने दोस्तों को घेर लिया, उनकी डरावनी फुसफुसाहटें पल पल तेज और अधिक खतरनाक होती गईं। व्याकुलतावश एक मित्र को एक अलंकृत चौकी पर एक प्राचीन पुस्तक मिली। यह महसूस करते हुए कि यह आत्माओं के चंगुल से मुक्त होने का उनके पास एकमात्र मौका था, उन्होंने कांपती आवाज में एक मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। एक पल में कमरा रोशनी की तेज लहर से कांप उठा, जिससे आत्माएं जहां से आई थीं उन्हें वापस भगा दिया गया। दोस्तों ने खुद को हवेली के बाहर पाया, हाफते और हिले हुए थे, लेकिन जीवित थे। जैसे ही उन्होंने हवेली की ओर देखा, उन्हें राहत की अनुभूति हुई। वे उस भयानक अग्नि परीक्षा से बच गए थे, लेकिन प्रेतवाधित हवेली की याद और दुष्ट मुस्कान वाला चित्र हमेशा उनके दिमाग में अंकित रहेगा। उस दिन के बाद से वे हमेशा हवेली की जर्जर दीवारों के पीछे छिपे हुए भयावह अंधेरे और भयानक राक्षसों को याद करते रहेंगे। इस कदर नए कहानियों के लिए Facto Aaditya को जल्दी सब्सक्राइब करें।